जय हिंद दोस्तों, आप सबको india my JAAN पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हो म्यांमार हमारा एक पड़ोसी देश है और आप सबको पता होगा म्यांमार में चाइना का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा है और अब जब से म्यांमार में मिलिट्री रूल चल रहा है उसके बाद से चाइना का इन्फ्लुएंस दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और म्यांमार आर्मी का लगभग 60 टू 70 परसेंट आर्म सप्लाई भी अब चाइना के थ्रू हो रहा है। और चाइना एक साथ, एक तरीके से आप कह सकते हो, एक साथ म्यांमार के गवर्नमेंट के साथ भी अच्छा रिलेशन बना रहा है और कुछ फ्रिंज एलिमेंट म्यांमार में बनाकर और वहाँ उन लोगों को या फिर वो जो लड़ाके हैं, आतंकवादी ग्रुप हैं, उनको पैसा और हथियार देकर म्यांमार की गवर्नमेंट को ब्लैकमेल करने का भी कोशिश करता है। एक साथ दो काम साइमल्टेनियसली चाइना कर रहा है। आप सबको पता होगा म्यांमार 2017-18 में चीन और Pakistan के साथ 16 jf 17 खरीदने को लेकर डील किया था और वो फाइटर एयरक्राफ्ट म्यांमार के एयरफोर्स को मिल भी चुके हैं। लेकिन अब बड़ा सवाल ये है या फिर बड़ा न्यूज ये है, अब स्पेयर पार्ट की अभाव के कारण वो सारे fighter jet grounded है और वो कोई काम के नहीं है Myanmar Air Force के लिए। और ये एक तरीके से सबक है जो आगे जाकर चीन Pakistan की most advance J seventeen fighter aircraft को खरीदना चाहते हैं और उस लिस्ट में अर्जेंटीना से लेकर हालांकि मलेशिया भी था, लेकिन वो तो उस रेस में खुद jf 17 बाहर हो गया। अब देखोगे इराक ने भी डील किया है, इसके साथ साथ नाइजीरिया भी और ऑर्डर दे सकता है। ये सारे देशों के लिए सबक है। आगे जाकर अगर वो ज़्यादा jf 17 खरीदते हैं या फिर अपने एयरफोर्स के लिए jf 17 को चुनते हैं तो उनका हाल काफ़ी ख़राब होगा। या तो ये fighter jet परफॉर्मेंस ही नहीं कर पाएगा या फिर चीन और Pakistan सही टाइम में स्पेयर पार्ट नहीं दे पाएंगे। आज मैं इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूं, म्यांमार के एयरफोर्स के साथ ऐसा क्यों हुआ। जानने के लिए आप आखिर तक ये वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। देखिए, जैसे मैंने आपको कहा, चीन और Pakistan का हमेशा कोशिश रहा है म्यांमार के थ्रू वो भारत के जो नॉर्थ ईस्ट है या फिर भारत के अंदर अनरेस्ट पैदा करने के लिए। हालांकि म्यांमार की गवर्नमेंट थोड़ा बहुत बैलेंस करके चलता है। अब अगर आप देखोगे ये जो 16 jf 17 spare part के कारण Grounded हुए हैं उसके पीछे दो वजह हो सकता है। या तो चीन ब्लैकमेल करने की आ, कोशिश कर, कर रहा है और म्यांमार की जो आर्मी है या फिर उनके जो एयरफोर्स है उनको सही टाइम में स्पेयर पार्ट नहीं भेज रहा है ताकि आ, वो चाइना जो काम चाहता है म्यांमार में करने के लिए तो उनके गवर्नमेंट प्रेशर में आकर हाँ बोलते। दूसरा कारण हो सकता है सही में ये फाइटर एयरक्राफ्ट में प्रॉब्लम है। अगर आप देखोगे जस्ट 3-4 साल पहले डील हुआ था और ये fighter jet ज़्यादा पुराना नहीं है, 3-4 साल या फिर कुछ फाइटर एयरक्राफ्ट तो एक साल भी पुराना नहीं है। पिछले साल भी लास्ट बैच का jf 17 Myanmar को मिले थे। तो अब ऐसा क्या हो गया कि अचानक 3-4 साल में उनको स्पेयर पार्ट की जरूरत हुई और वो भी Pakistan सप्लाई नहीं कर पा रहा है। ये फाइटर एयरक्राफ्ट के ऊपर बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है। और ये जो fighter aircraft JF 17 Pakistan Myanmar को दिया है ये ब्लॉक टू या फिर उससे पुराने स्टैंडर्ड के है, कोई ब्लॉक थ्री स्टैंडर्ड के फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं है। आप सबको पता होगा खुद Pakistan के अंदर ही जो block one, block two JF seventeen है उनमें कई सारे प्रॉब्लम है। हाँ ठीक है, उसको Pakistan की मीडिया या फिर Pakistan की सेना नहीं बोलता है, लेकिन जब कोई देश दूसरे देश उसे खरीदेगा तो वो प्रॉब्लम आएगा तो अचानक पता ही चल जाएगा। अब अगर आप म्यांमार के एयरफोर्स में देखोगे, म्यांमार के एयरफोर्स में तीस के करीब मिग उनतीस है जो वो रसिया से लिए थे, छः सुखोई थर्टी एस एम का ऑर्डर दिए हैं, वो अभी तक मिलना बाकी है। इसके बाद China का जे सेवन, जे फाइव इस टाइप का कुछ फाइटर एयरक्राफ्ट तीस पैंतीस के नंबर पर जो पुराने फाइटर एयरक्राफ्ट है वो म्यांमार अब इस्तेमाल कर रहा है। लेकिन अब अगर JF-17 के अंदर प्रॉब्लम आएगा, ये म्यांमार के लिए जरूर टेंशन वाली बात होगी, क्योंकि अब से तीन चार साल में ये फाइटर एयरक्राफ्ट में इतने सारे प्रॉब्लम आ रहा है तो और बाकी बीस तीस साल ये कैसे सर्विस दे पाएंगे, और बीस तीस साल अगर ये सर्विस में रहते हैं तो कितना पैसा या फिर कितना बजट का बर्डन म्यांमार के एयरफोर्स के ऊपर आएगा। हालांकि ये न्यूज़ बांग्लादेश के लिए एक अच्छा न्यूज़ है, क्योंकि बांग्लादेश की जो आर्मी है एयरफोर्स से, अब उनका कोशिश है वो कैसे भी करके म्यांमार के ऊपर हमेशा रहे। आर्मी वाइज ताकत को वाइज देखोगे तो म्यांमार बांग्लादेश के ऊपर आता है, लेकिन इकोनॉमिक वाइज बांग्लादेश म्यांमार के ऊपर है। अब ये बांग्लादेश के लिए अच्छा न्यूज़ जरूर है। अब आते हैं जो दूसरे देश अब JF-17 के लिए इंटरेस्टेड है उनको क्यों देखना चाहिए और ये डील से क्यों दूर रहना चाहिए। जैसे मैंने शुरू में कहा मलेशिया, हालांकि मलेशिया की फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदने की लिस्ट में खुद JF-17 बाहर है। अब आप बात करते हैं अर्जेंटीना की। आप सब जानते हो अर्जेंटीना भी खुद अपने एयरफोर्स के लिए बारह के करीब फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदना चाहता है और बजट भी वो अलोकेट कर दिए हैं, और ज़्यादा चांस है कि वो JF-17 की तरफ जाए, क्योंकि वो जो दूसरे देश के फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदना चाहते हैं ब्रिटेन की प्रेशर के कारण वो बाकी देश अर्जेंटीना को जेट नहीं बेच पा रहे हैं। और न्यूज ये भी था कुछ महीने पहले अर्जेंटीना के ऑफिशियल जाकर China में नेगोशिएशन कर रहे थे JF-17 को लेकर, लेकिन ये न्यूज आने के बाद थोड़ा बहुत उनको भी झटका लगा होगा। अगर वो ये डील करते हैं और ज़रूरत टाइम में चीन उनको धोखा देता है तो उनको कई सारे प्रॉब्लम आ सकता है। अब बात करते हैं नाइजीरिया की। नाइजीरिया ने तीन फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदा है JF-17 का फास्ट बैच के तौर पर। हालांकि वो काफ़ी पैसा देकर खरीदे थे, लगभग 63 मिलियन डॉलर पर एयरक्राफ्ट देकर वो JF-17 block to को खरीदे थे, और उनका प्लान था अगर ये जेट परफॉर्मेंस सही किया तो आगे वो और ऑर्डर दे सकते हैं। लेकिन अभी तक तो नया ऑर्डर आया नहीं है, लेकिन ऐसा न्यूज आने के बाद हो सकता है उनको भी पता चल गया होगा अगर वो JF-17 की तरफ और जाएंगे तो उनको भी प्रॉब्लम का फेस करना पड़ सकता है। देखिए म्यांमार ने सबसे पहले JF-17 के लिए डील किया था, फिर नाइजीरिया, और तीसरा Pakistan की मीडिया बताता है कि वो देश था इराक। जी हाँ, इराक भी Pakistan की JF-17 के लिए इंटरेस्टेड था और ये बताया जा रहा है कि पिछले साल इराक ने डील किया है Pakistan के साथ बारह एयरक्राफ्ट के लिए। हालांकि कौन सा एयरक्राफ्ट है, ये कब मिलेगा, कितने पैसे में हुआ है, उसका कोई खुलासा ना इराक ने किया है ना Pakistan ने किया है, उसको सीक्रेट रखा गया है। और इसके पीछे वजह भी है क्योंकि Pakistan का माइंड में ये प्लान था, वो इराक, इराक जो अपने एयरफोर्स में F-16 को इस्तेमाल कर रहा है वो पुराना सेकेंड हैंड F-16 को Pakistan खुद लाएगा और बदले में इराक को नया JF-17 Pakistan देगा। Pakistan का ये दलील है कि इराक के एयरफोर्स में जो एफ सिक्सटीन है उसका तो कोई खास इस्तेमाल होने वाला नहीं है, क्योंकि इराक तो एक तरीके से आप कह सकते हो सद्दाम हुसैन जाने के बाद बर्बाद हो चुका है और उसे कोई ज़रूरत भी नहीं है। हाँ, रखने के लिए वो फाइटर एयरक्राफ्ट रख सकते हैं, लेकिन बिना अमेरिका के परमिशन वो तो किसी के ऊपर इस्तेमाल नहीं भी कर सकते हैं, अगर उस एरिया में सबसे बड़ा दुश्मन ही अमेरिका है। बाकी ईरान और सीरिया वगैरह में तो उनको कोई हमला करने की ज़रूरत है नहीं। तो Pakistan को लगा कि उनके पास एफ सिक्सटीन इराक की एयरफोर्स में रहकर वो बर्बाद हो रहा है, अगर वो एफ सिक्सटीन Pakistan को मिल जाएगा तो Pakistan उसे भारत के खिलाफ इस्तेमाल कर पाएगा और बदले में इराक के एयरफोर्स को वो JF-17 बनाकर दे देगा। और JF-17 जिस स्टैंडर्ड का है और इराक की एयरफोर्स को भी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो उस हिसाब से उनको बुरा भी नहीं लगेगा। लेकिन बीच में अमेरिका ने ऐसे डील को वीटो कर दिया, क्योंकि कोई भी एफ सिक्सटीन नया हो या पुराना हो, आप अमेरिका के बिना परमिशन के तो डील नहीं कर सकते हो। तो अमेरिका ने इराक को मना कर दिया कि या फिर जो दूसरे देश मिडिल ईस्ट में मुस्लिम देश है जिनके पास पुराने एफ सिक्सटीन बहुत मात्रा में है, टर्की के पास तो 300 के करीब एफ सिक्सटीन है, जो Pakistan चाहता था कि नहीं ऐसे मैं कुछ 20-30 एफ सिक्सटीन मिडिल ईस्ट के जो मुस्लिम कंट्री है वहाँ से ले आऊँगा और अपने एयरफोर्स को स्ट्रांग करूँगा, वो नहीं हो पाया। तो इसी वजह से इराक ने अभी खुलकर नहीं बता रहा है कि नहीं वो Pakistan से JF-17 खरीदेंगे। जब तक अमेरिका से ग्रीन सिग्नल आ जाएगा तो ये डील वो भी एक तरीके से ओपन कर देंगे। लेकिन इराक को देखना होगा एफ सिक्सटीन अगर वो छोड़कर JF-17 लेंगे तो उनका हालत क्या होगा। अभी जो फाइटर एयरक्राफ्ट उनके पास है उसका क्वालिटी और JF-17 की क्वालिटी में ज़मीन आसमान की फ़र्क है। लेकिन आखिर में फिर से मैं म्यांमार के ऊपर आऊँगा। Pakistan अब फाइटर एयरक्राफ्ट तो चलो जैसा भी तैसा करके बेच दिया, और Pakistan कोशिश कर रहा है कि वो म्यांमार को मिसाइल भी बेचेगा। अब कुछ म्यांमार के ऑफिशियल Pakistan विजिट पे भी है। अब देखना होगा क्या म्यांमार वो सब हथियार के लिए इंटरेस्टेड होता है कि नहीं। दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरे आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।